Hi guys, welcome to my YouTube channel Paikra LLB में आपका स्वागत है। प्लीज़ मेरे वीडियो को देखने के साथ साथ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आइए हम चर्चा करते हैं कि jail के अंदर जीवन कैसे होती है। जैसे कि कोई बड़ा अपराध किया रहता है या छोटा अपराध किया रहता है तो उनको जेल में डाल दिया जाता है। उसके बाद जो जीवन होती है वो जेल की जीवन होती है। कई लोग जल्दी छूट जाते हैं और जो बड़ा केस में होता है वो लेट से छूटता है। तो केस चलने के दौरान अर्थात ट्रायल चलने के दौरान जेल भेजा जाता है। तो जेल के अंदर का खाना कैसा होता है, क्या आप जेल के अंदर खाना ले जा सकते हो? जेल के अंदर जो जीवन होती है
वह पूर्व में जेल में।
एक दिन का 24 घंटा होता है, लेकिन जेल के अंदर जो गिनती होती है वो एक दिन में 12 घंटा की होती है, अर्थात दिन और रात को दो दिन गिना जाता है।
लेकिन अब ऐसा नहीं होता है, चौबीस आवर को एक दिन गिना जाता है।
अक्सर आप देखे होंगे कि यदि किसी को फांसी की सज़ा दी जाती है तो फांसी की सज़ा देने के दौरान कलम को तोड़ दिया जाता है और उनको फांसी में लटकाने के पूर्व उनसे आखिरी इच्छा पूछी जाती है। ये सब बड़े केसेस में होता है, छोटे केस में नहीं होता है। जैसे कि उम्र कैद है तो उम्र कैद में अक्सर चौदह साल में छोड़ दिया जाता है। तो पूरा इंडिया में अलग-अलग राज्य हैं, अलग-अलग जेलों की रूल अलग-अलग होती है। तो जो उम्र कैद की सज़ा होती है उसे चौदह साल में छोड़ दिया जाता है। इन सब के बारे में हम चर्चा करेंगे। अब फर्स्ट पॉइंट ये है कि जेल पुलिस जो होते हैं वो नॉर्मल पुलिस से अलग होते हैं, उनकी जेल प्रशासन होती है, क्योंकि उनका कार्य जेल प्रशासन के अनुसार होता है और जेल के अंदर के अनुसार ही वे कार्य करते हैं। जेल के अंदर का कार्य जेल पुलिस वालों को नहीं करना पड़ता है। जेल के अंदर के जो कैदी रहते हैं वो स्वयं करते हैं। चूँकि जेल के अंदर जो कैदी रहते हैं वो ज़्यादा दिन तक रहते हैं, उन्हें नंबरदार बना दिया जाता है, लेकिन जो 10 से 12 दिन में छूट जाते हैं उन्हें नंबरदार नहीं बनाया जाता है, क्योंकि वो ऐसे ही छूट जाते हैं, अर्थात वे कैदी नहीं होते हैं और वो रंगीन वाले ड्रेस में ही छूट जाते हैं और जो कैदी होते हैं उनको वहाँ से ड्रेस दिया जाता है। जेल के अंदर का पूरा वर्क कैदी लोग ही करते हैं। जेल के अंदर अलग-अलग बैरक होते हैं कि ट्रायल चलने के दौरान जो लंबे समय तक जेल में रहते हैं, इस-, इसलिए जेल के अंदर जो ज़्यादा समय तक रहते हैं उसे कहाँ जगह दिया जाएगा ये डिसाइड जेल प्रशासन द्वारा किया जाता है, और जो जल्दी छूट जाते हैं उसे कहाँ जगह दिया जाएगा ये उनके अनुसार दिए जाते हैं। छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ में चाय, रोटी और खिचड़ी देते हैं, और इंडिया में अलग-अलग राज्य में अलग-अलग जेल हैं, तो सभी का रूल अलग-अलग जेल में अलग-अलग है। और दोपहर का लंच 11 बजे दे देते हैं, जिसमें चावल, रोटी सब्जी और दाल, जो कि दाल पानी पानी रहता है और मिर्ची, नमक, मसाला सभी कम रहते हैं। जो रोटी खाने वाले होते हैं उनको चार रोटी दिया जाता है और जो रोटी और चावल दोनों खाते हैं उनको हल्का चावल और दो रोटी दिया जाता है। रात का खाना भी दिन में ही शाम को पाँच बजे दे दिया जाता है और जो दोपहर का खाना होता है, दाल, चावल, रोटी, सब्जी, वही खाना शाम को भी दिया जाता है। चूँकि jail के अंदर जो खाना मिलता है उसमें तेल, नमक, मिर्च, मसाला कम इसलिए डाला जाता है क्योंकि जेल के अंदर इलाज नॉर्मल होता है, इसलिए किसी बंदी की तबीयत खराब ना हो करके तेल, मिर्च, नमक, मसाला कम रूप से डाला जाता है, यानी कि एकदम नॉर्मल भोजन दिया जाता है। लेकिन जेल के अंदर कई लोग आते हैं तो पतले दुबले रहते हैं, लेकिन जेल के अंदर आकर मोटा हो जाते हैं। चूँकि जेल के अंदर बर्तनें प्लास्टिक की होती हैं, वहाँ प्लास्टिक की बर्तन दी जाती है, क्योंकि वहाँ स्टील का बर्तन नहीं दिया जाता है, क्योंकि उससे किसी को ठोक ठाक ना दे। यदि कोई बंदी के घर से कोई मुलाकात करने आते हैं तो उनसे अचार, चटनी, प्लास्टिक के बर्तन आप मंगवा सकते हैं, स्टील का बर्तन नहीं ले जा सकते हैं। जैसे कोई भी बंदी है, उनके घर से कोई मुलाकात आते हैं तो उनके लिए वे पैसा छोड़ सकते हैं, तो पैसा उनके हाथ में नहीं दिया जाता है, जेल प्रशासन द्वारा रखा जाता है। यदि बंदी स्वयं अपने हाथ में पैसा रखेंगे तो पुराना कैदी लोग उनसे लूट लेंगे, इसलिए जेल प्रशासन द्वारा उनके नाम से जमा कर दिया जाता है। वहाँ आपको 2000 से 5000 तक ही रखने देंगे और उसे बैरक में नहीं ले जा सकते हैं। यदि आपके पास पैसा पाया जाएगा तो उस पैसे को जेल प्रशासन द्वारा जब्त कर लिया जाएगा और उनकी सज़ा भी बढ़ा सकते हैं। जैसे कि सीनियर कैदी है जिनके जान पहचान ज़्यादा है, उन लोग कई सामान अंदर भी ले जा सकते हैं और किसी को पता भी नहीं चलता है और कई प्रकार की सुविधाएं भी मिल जाती हैं। यदि जेल के अंदर किसी भी बंदी से मुलाकात करने जाएंगे तो उनके परिजन आ सकते हैं, उनके रिश्तेदार आ सकते हैं, उनके यार दोस्त आ सकते हैं। तो मुलाकात करने जाने से पहले वहाँ पर्ची कटवाना पड़ता है। तो आपको उस बंदी का नाम, उसके पिता का नाम, उनके केस नंबर और मिलने का समय नौ से बारह बजे तक है, उसके बाद आप नहीं मिल सकते हैं। और वहाँ नशीला पदार्थ जैसे गुटखा, सिगरेट वगैरह वहाँ नहीं ले जा सकते हैं और एक सप्ताह में एक बार ही मिलने दिया जाता है। और जेल में यदि आप जाएंगे तो सुबह सात बजे से ही पर्ची कटवाना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि दस बजे के बाद वहाँ पर्ची नहीं काटते हैं। इसके पहले आपको सात बजे से ही वहाँ जाकर लाइन में लगना पड़ता है, तभी आप मुलाकात कर पाओगे। यदि आप लेट से जाते हैं तो आप मुलाकात नहीं कर पाएंगे। और यदि जिनके पास पैसा है वो जेल में जेल प्रशासन को लिखकर अपने लिए सामान मंगवा सकते हैं और यदि जिनके पास पैसा नहीं है वो कुछ भी नहीं मंगवा सकते हैं, क्योंकि जेल में अधिकतर गरीब लोग ही ज़्यादा रहते हैं, अमीर लोग ऐशो आराम के साथ रहते हैं। जितना भी रूल बना रहता है वो गरीबों के लिए ही बना रहता है, अमीर लोग तो आराम के साथ रहते हैं। इसके अलावा जेल के अंदर लाइब्रेरी बनी होती है जहाँ से आप पढ़ाई कर सकते हैं। घर में भले ही आप पढ़ाई करो या ना करो, लेकिन जेल के अंदर आपको पढ़ाया जाता है और वहाँ पर इग्नू यूनिवर्सिटी से आपको सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। अगला पॉइंट है, जेल के अंदर प्रत्येक कैदी को खुद का काम करना पड़ता है और वहाँ पर मारधार करने पर पुराने कैदी लोग बहुत मारते पीटते हैं। और अंदर में ग्रुप भी बना रहता है कि जो ज़्यादा देर रहते हैं वहाँ उन लोग ये उस ग्रुप का है, ये उस ग्रुप का है, इस टाइप का ग्रुप ग्रुप में उन लोग रहते हैं। इसलिए वहाँ पर शांति से रहें तो ठीक है, नहीं तो उन लोग बहुत मारते पीटते हैं। जेल के अंदर सब्जी भी लगाते हैं, माली का भी काम करवाते हैं, खाना बनाने वाला खाना बनाने का काम करता है। वहाँ पर कपड़े सिलाई का काम होता है, गुलाल बनाने का काम होता है, कढ़ाई बुनाई का काम होता है, पापड़ बनाते हैं। और वहाँ पर फैक्ट्रियाँ भी होती हैं जिसमें सोफ़ा सेट बनाते हैं और कुर्सी टेबल भी बनाते हैं। ये सभी काम कैदी लोग करते हैं जो सजा याफ्ता होते हैं और जो विचाराधीन होते हैं, अर्थात जिनका ट्रायल चल रहा होता है, उनको ये काम नहीं दिया जाता है। जो विचाराधीन कैदी होते हैं उनको सिंपल काम दिया जाता है, जैसे सब्जी वब्जी लगाए हैं उसमें पानी डलवाते हैं और कुछ छोटा मोटा काम होता है उसको देते हैं। और जो सजा याफ्ता बंदी होते हैं, जो हैवी काम करते हैं, उनको पर डे बीस से पच्चीस रुपए की दर से उनको पैसा देते हैं,
जो कि महीने का छः सात सौ रुपये होती है जो कैदियों को मिलती है।
अर्थात जो कैदी काम नहीं करते हैं तो उनको पैसा नहीं दिया जाता है, या उनको जो काम के बदले में माफ़ी मिलता है वो नहीं मिलता है, या फिर वो पैसा देते हैं और उस पैसा के जगह में दूसरों से काम करवाते हैं, जिसे हाथा बोलते हैं। अर्थात जेल के अंदर जो उम्र कैद की सज़ा होती है, आजीवन कारावास, उसमें चौदह वर्ष तक ही काटना पड़ता है और छः वर्ष माफ़ कर दिया जाता है और उसे मिनिमम चौदह साल में छोड़ दिया जाता है। और जो काम नहीं करते हैं उनको चौदह साल में नहीं छोड़ा जाता है।
यह भारत के संविधान के अनुच्छेद बहत्तर और एक सौ इकसठ, बहत्तर के अंतर्गत माननीय राष्ट्रपति को।
और एक सौ इकसठ के अंतर्गत माननीय राज्यपाल को माफ़ करने का अधिकार दिया गया है। या फिर कोई नॉर्मल गुंडा रहता है और वो जेल में सज़ा काटते हुए अधिक समय तक हो जाता है या आवेश में आकर अपराध कर देते हैं, तो ऐसे लोगों को चलो इतना दिन तक जेल में रह लिया है करके छोड़ दिया जाता है, क्योंकि उनका अब अन्य गुंडों से संपर्क टूट गया है, इसलिए छोड़ दिया जाता है। अब अगला पॉइंट यह आ गई है कि फांसी की सजा देते समय पेन को क्यों तोड़ा जाता है?
है।
फांसी की सजा देते हैं तो कलम को इसलिए तोड़ते हैं, अर्थात कलम तोड़ना इस बात का संकेत है कि जज साहब कहते हैं कि हम आपको सजा दे रहे हैं, लेकिन इस सजा में हम कोई बदलाव नहीं कर सकते हैं, अर्थात ये कलम कोई काम का नहीं है और ये किसी काम का नहीं रह गया है।
इसलिए
इसलिए जज साहब पेन के नुकीले को तोड़ देते हैं, क्योंकि ये कलम रहने के बावजूद भी हम सजा में कोई बदलाव नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इसमें जज साहब परछावा दया दिखाते हैं, क्योंकि वो सजा देंगे तो दूसरा कलम से भी दे सकते हैं, पर ऐसा नहीं किया जाता है। और उसमें ये लिखा जाता है कि यदि किसी को फांसी की सजा दी जाती है कि उसे तब तक लटकाया जाए जब तक उसकी मौत ना हो जाए। कई तो केसेस में ऐसा आया है कि फांसी की सजा देते वक्त ये नहीं लिखा रहता है कि उसको मौत होते तक लटकाया जाए, तो उसमें कई वकील लोग ऐसे हैं जो ऑब्जेक्शन भी उठा देते हैं कि आपने तो ये नहीं लिखा है कि उनके मौत होते तक लटकाया जाए, दस मिनट में उनकी मौत नहीं हुआ तो अब उनको उतार दो। तो कई वकील लोग आकर उसमें ऑब्जेक्शन कर देते थे। ये पूर्व की किताबों में लिखा हुआ है। अब जज साहब द्वारा फांसी की सजा दे दी जाती है तो सबसे पहले कौन आता है? फांसी की सजा देने पर सबसे पहले जल्लाद आता है। जल्लाद क्या करता है? जल्लाद सजा देता है और उसमें जेल सुपरिटेंडेंट होता है और मजिस्ट्रेट होता है, डॉक्टर भी होते हैं। तो इसमें जल्लाद सजा देता है और डॉक्टर चेक करता है। जब तक डॉक्टर ना कह दे उनकी मौत हो गई है तब तक उनको फांसी से नहीं उतारा जाता है। और फांसी की सजा सुबह के समय दी जाती है क्योंकि जेल प्रशासन की जिम्मेदारी होती है और उतना समय जनता और मीडिया भी एक्टिव नहीं रहते हैं, इसलिए सुबह के समय फांसी की सजा दी जाती है। जब फांसी घर ले जाते हैं तो पुलिस वाले कैदी के ऊपर जो फांसी की सजा मिले रहते हैं उनके ऊपर काला कपड़ा ढक देते हैं, अर्थात जल्लाद जो फांसी देते हैं उनके चेहरा को नहीं देख पाते हैं। और जल्लाद उनके सर पर फिर से कपड़ा ढक देते हैं क्योंकि वे डर में ही अधमरा रहता है और उनके आंख वाँख इधर उधर ना दिखे ताकि कोई डर ना जाए करके उनके ऊपर काला कपड़ा ढक दिया जाता है। और फांसी देते समय उनकी आखिरी इच्छा पूछी जाती है। तो उसमें वो अपने रिश्तेदार को बुला सकते हैं या अच्छा खाना खा सकते हैं या धार्मिक ग्रंथ पढ़ सकते हैं या प्रार्थना कर सकते हैं या अपने अल्लाह से दुआ मांग सकते हैं या नमाज पढ़ सकते हैं। ये उनकी आखिरी इच्छा जल्लाद द्वारा पूछी जाती है। इसके बाद जल्लाद उनको फांसी पे लटका देते हैं। जल्लाद फांसी की सजा देते हैं और उनके ऊपर कपड़ा ढक देते हैं ताकि उनका आंख उल्टा पुल्टा ना दिखे, इसलिए काला कपड़ा को ढक देते हैं। चूंकि जो फांसी का सजा मिला रहता है वो स्वयं मरने वाला रहता है और वो डर में ही अधमरा हो जाया रहता है। और जल्लाद फांसी देते समय कहते हैं कि मुझे माफ कर देना, तुम्हें अपने भगवान का वास्ता, मेरी मजबूरी थी, अल्लाह के लिए मुझे माफ़ कर देना, या जिस धर्म को मानते हैं उस धर्म का वास्ता देकर उसे फांसी की सज़ा दे देते हैं। चूँकि जल्लाद की गलती नहीं होती है और न ही वो फांसी की सज़ा दिए रहते हैं। फांसी की सज़ा जज महोदय द्वारा दिया जाता है और जज महोदय ने ही आदेश किया रहता है, जल्लाद का मजबूरी रहता है उनको फांसी की सज़ा देना। उसके बाद उनकी बॉडी की पोस्टमार्टम की जाती है। पोस्टमार्टम करने के बाद बॉडी को उनके परिवारजनों को, उनके घर वाले को सौंप दिया जाता है और ये कहते हैं कि जिस धर्म को मानते हो उस धर्म के अनुसार उनकी अंतिम संस्कार कर दिया जाए, ऐसा कहकर उनके परिवार वालों को सौंप दिया जाता है। इस प्रकार है जेल के अंदर की जीवन। प्लीज़ मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you for watching. नमस्कार।